बहुत से किसान ऐसे हैं जिन्हें वायरस, फंगस और बैक्टीरिया में क्या फ़र्क है ये भी मालूम नहीं है। ये तो सूक्ष्मजीव है, लेकिन और भी प्रकार के सूक्ष्मजीव हो सकते हैं क्या? आखिर इन सब का संशोधन कब और कैसे हुआ? सूक्ष्मजीवों से हमारे फसल को डिसीज़ कैसे लगते हैं? मित्र सूक्ष्मजीवों से उन पर कैसे कंट्रोल किया जा सकता है? सूक्ष्मजीवों के कितने प्रकार है? क्या अलगी भी सूक्ष्मजीव में आती है क्या? क्या नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेश के बैक्टीरिया इनसे कुछ अलग काम करते हैं? माइक्रोस्कोप से देखने में सबसे बड़ा कौन है और सबसे छोटा कौन है? इन सब सूक्ष्मजीवों का खाना क्या है? इनका लाइफ साइकिल क्या है? सूक्ष्मजीव मल्टीप्लाई कैसे करें? इस तरह के कई सवालों के जवाब के साथ होगी आज की खास बात। तो मैं हूं दिव्यराज और आप देख रहे हो AnnaNirmata। चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। सूक्ष्मजीव यानी माइक्रो ऑर्गेनिज्म, मतलब ऐसे सजीव जिन्हें हम सिर्फ आंखों से कभी नहीं देख सकते। ये सूक्ष्म होते हैं इसलिए उन्हें सूक्ष्मजीव कहते हैं। सूक्ष्मजीवों के बारे में सबसे पहले छठी शताब्दी में वर्धमान महावीर ने शास्त्रों में लिखकर हमें बताया था और फिर बाद में 1670 में पहली बार माइक्रोस्कोप में सूक्ष्मजीव देखा गया था और तब से आज तक इसकी research अब भी चल रही है। अब यह सूक्ष्मजीव सिर्फ फंगस, वायरस और बैक्टीरिया नहीं है, मतलब सूक्ष्मजीवों के सात प्रकार आते हैं जिनमें fungus, virus, bacteria, archaea bacteria, protozoa, algae, helminths आते हैं, जिसमें से हम सिर्फ फंगस, वायरस और बैक्टीरिया के बारे में इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो शुरुआत में हम फंगस से ही करते हैं। फंगस वायरस और बैक्टीरिया से आकार में बड़े होते हैं। फंगस कई प्रकार के होते हैं, कुछ हमारे लिए अच्छे होते हैं तो कुछ बहुत बुरे होते हैं, जैसे कि downy mildew, powdery mildew, anthracnose, botrytis, यह हमारे फसलों के लिए नुकसानदायक फंगस है। तो दूसरी ओर माइकोराइजा और ट्राइकोडर्मा हमारे फसलों के लिए उपयुक्त फंगस है। और हाँ, मशरूम भी एक प्रकार की फंगस ही है। हर एक फंगस अपना अपना खाना खुद से नहीं बनाती है, उनमें क्लोरोफिल नहीं होता है। फंगस पैरासाइट है, मतलब जीने के लिए दूसरे सजीवों पे डिपेंड रहते हैं। इन फंगस का एक कॉमन सा स्ट्रक्चर होता है। यह अपने शरीर का एक भाग से कुछ केमिकल मतलब एसिड्स निकालकर अपना खाना अपने अंदर लेते हैं। ये सिर्फ हवा और पानी में से ही एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। अब इनमें डाउनी मिल्ड्यू जैसी फंगस पत्तियों में से खाना ग्रहण करती है, ट्राइकोडर्मा बाकी के सूक्ष्मजीवों को खाकर बढ़ते हैं, माइकोराइजा रूट्स यानी जड़ों पर डेवलप होते हैं और मशरूम मरे हुए चीज़ों पर बढ़ते हैं। यहाँ पे एक बात आपको समझ आ चुकी होगी कि सब फंगस का खाना अलग अलग है। यहाँ तक वेस्ट डिकम्पोजर भी फंगस का एक ग्रुप ही है, जो हमारे नेचर में डिकम्पोज करने का काम करता है। ये हुए फंगस। अब जानते हैं बॅक्टेरिया के बारे में। बॅक्टेरिया फंगस से छोटे होते हैं और वायरस से बड़े होते हैं। बॅक्टेरिया में भी फंगस की तरह प्रकार आते हैं। कुछ बॅक्टेरिया अच्छी होती है तो कुछ खराब होती है। बॅक्टेरिया फंगस की तुलना में तेज गति से बढ़ते हैं। Black rot, bacterial canker, bacterial soft rot, bacterial wilt, bacterial blight जैसे कई बॅक्टेरिया हमारे फसल को नुकसान पहुंचाती है। तो कुछ बॅक्टेरिया फसलों के लिए अच्छी होती है, जैसे कि बैसिलस सबटिलस हो गया, एजोटोबैक्टर हो गया, Beauveria bassiana, rhizobium, nitrogen, phosphorus, potassium की जो मार्केट में बॅक्टेरिया आते हैं, ऐसे बहुत से प्रकार बॅक्टेरिया में आते हैं। अब बैक्टीरियल डिसीज़ एक बार आने पर उन्हें कंट्रोल करना नामुमकिन जैसा ही हो जाता है, इसलिए बैसिलस सबटिलस जैसी बॅक्टेरिया को हमें पहले से ही इस्तेमाल अपने फसल में करना चाहिए। तो कुछ बॅक्टेरिया ज़मीन में से न्यूट्रिएंट भी हमें हमारे फसलों को अवेलेबल करा देती है। और अब तीसरा है वायरस, आकार में सबसे छोटा होता है। एक बार इसके इसने इस फसलों को जकड़ लिया तो इससे बचना मुश्किल हो जाता है। यह फसल के बाहर कई सालों तक जिंदा रह सकता है, फसल में एक्टिव होता है। इससे बचने के लिए एक ही उपाय है, प्लांट सेल वॉल को जितना मुमकिन हो उतना मजबूत बनाओ, डिसीज और इंसेक्ट कंट्रोल अच्छे से करो। वायरस पर हमने डिटेल में एक वीडियो बनाई है, आप ऊपर के आई बटन पे क्लिक करके वह वीडियो बाद में भी देख सकते हो। सूक्ष्मजीव मल्टीप्लाई कैसे करें इस विषय में हमें किसी और वीडियो में विस्तार से बताएंगे, क्योंकि कुछ सूक्ष्मजीव पानी में ज़िंदा रहते हैं तो कुछ सूक्ष्मजीवों के लिए जीने के लिए उनको हवा की ज़रूरत होती है, इसलिए सब सूक्ष्मजीवों को मल्टीप्लाई करने की विधि अलग-अलग है। सबको एक प्रोसीजर से हम मल्टीप्लाई तो नहीं कर सकते हैं, इसलिए एक-एक करके सबके सब सूक्ष्मजीवों की वीडियो आती रहेंगी। आपको ऑर्गेनिक में भी इंटरेस्ट है तो इस वीडियो के लाइक 2000 तक पहुंचा दो और उसे पहुंचाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। हमारा यह वीडियो देखकर आपको कुछ काम की बातें पता चली होगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लो। अब आज की खास बात, 100% Organic Farming करने को तो हम सब कर सकते हैं, लेकिन Organic Farming उतना मुनाफा नहीं देगी जितना हमें जीने के लिए, हमारी ज़रूरतें पूरी करने के लिए हमें चाहिए। इसलिए हमें केमिकल फार्मिंग परसेंट में धीरे-धीरे कम कर कर Organic Farming की तरह जाना चाहिए, जिससे हमारा मुनाफा भी बढ़ता रहे। और यदि 100% यानी बिना केमिकल वाली खेतों खेती यानी ऑर्गेनिक खेती आज से ही आपको स्टार्ट करने की इच्छा है तो हमें सब के सब केमिकल अब इसे बैन करने चाहिए, बिल्कुल आसाम की तरह। यदि मार्केट में केमिकल मिलेंगे ही नहीं तो सब लोगों को मजबूर होकर Organic Farming ही करनी पड़ेगी और जिससे खेती में खर्च भी कम हो जाएगा। आसाम कर सकता है तो हम क्यों नहीं कर सकते। और केमिकल बैन करने के लिए हमें हमारे प्राइम मिनिस्टर तक यह वीडियो पहुंचाना है। आप में से कोई बड़ा अधिकारी या जो ये मैसेज सरकार तक पहुंचने की क्षमता रखता है, वो ज़रूर इस प्रयास में लग जाए। बहुत भला होगा भाई सबका। तो हम इस वीडियो को इतना ज़्यादा शेयर करेंगे कि एक दिन सरकार तक यह वीडियो ज़रूर पहुंच ही जाएगा। हमें सिर्फ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर केमिकल बैन कराना है। अगर ऐसा नहीं होता है तो आपको और मुझको कुछ प्रतिशत केमिकल फार्मिंग और कुछ प्रतिशत Organic Farming करनी ही पड़ेगी मजबूरन। इसी वजह से हमारे चैनल पर आगे से कुछ ऑर्गेनिक के तो कुछ केमिकल के वीडियो आते ही रहेंगे। अब कुछ किसान कहेंगे कि आप खुद से शुरुआत क्यों नहीं करते हो, तो भाई अकेले शुरुआत करने से यह सक्सेस नहीं होता है, क्योंकि हमारे अगल बगल के खेती में भी ऑर्गेनिक हो तो यह कामयाब हो सकता है। जाते जाते एक लाइक ज़रूर करके जाना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।